Hello student, good afternoon. So welcome to you in Doubtnut Live classes. Okay, तो बच्चा आज की जो हमारा लेक्चर है, this is a short lecture, और इस लेक्चर के अंदर मैं आप सभी को एक लाइफ प्रोसेस का एक छोटा सा टॉपिक कवर अप कराने वाली हूँ। ठीक है, तो इस इवेंट के अंदर मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगी कि हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन कैसे पहुँचती है और ऑक्सीजन कैसे हमारी बॉडी के अंदर यहाँ पर ट्रांसफ़र होती है। तो स्टार्ट करते हैं हम इस इवेंट के साथ में कि हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन कैसे पहुँच रही है और पहुँचने के बाद में हमारी बॉडी के अंदर ये ऑक्सीजन करती क्या है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। Very first thing that is here about the how the oxygen is reaching in our body. देखो बच्चों, होता क्या है, एटमॉस्फेयर से हम लोग ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हैं। सभी को ये डायग्राम दिख रहा है, ऑक्सीजन को इनहेल कर रहे हैं। तो यहाँ पर there are the mixture of gases is present. क्यों मिक्सचर ऑफ गैसेस? नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है। तो हमने क्या किया, एयर को इनहेल किया। एयर इनहेल करने के बाद में हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को फॉलो करती है। रेस्पिरेटरी सिस्टम से फॉलो होते होते हुए कहाँ पर एंटर कर जाती है, हमारे लंग्स के अंदर एयर की एंट्री हो जाती है। तो you can see nose, nose से एयर अंदर की तरफ चली, नोज से एयर हमारे विंड पाइप के अंदर आई, विंड पाइप से एयर हमारे लंग्स के अंदर एंटर कर चुकी है। कहां पर एंटर कर चुकी है air? Air is entered in our lungs. Okay बेटा, तो ये देखेंगे, this is the diagram of the lungs. यहां पर आप देख सकते हैं कि लंग्स के अंदर एयर एंटर कर चुकी है। क्लियर है ये फंडा? चलो आगे की तरफ हम लोग देखते हैं, लंग्स के अंदर छोटे-छोटे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। That structure is a alveoli. तो आपको पता है लंग्स के अंदर क्या प्रेजेंट है, बलून शेप स्ट्रक्चर है। तो देखो एयर को मैं रेड कलर से बना दी हूं, यहाँ पर नोज से एयर अंदर की तरफ आई, विंड पाइप को कवर अप किया, विंड पाइप को कवर अप करने के बाद में एक बलून जैसे स्ट्रक्चर के अंदर एंटर कर चुकी है। ये जो बलून शेप का स्ट्रक्चर है ना बेटा, यहाँ पे इस बलून शेप के स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, एल्वियोलाई। तो इस एल्वियोलाई को मैं बाहर की तरफ ड्रॉ करके दिखाती हूँ आपको। This structure is here the alveoli, और यहाँ पर मैं ब्लू कलर इस्तेमाल कर रही हूँ दिखाने के लिए कि दिस इज द ऑक्सीजन। ये ब्लू कलर यहाँ पर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ऑक्सीजन को रिप्रेजेंट कर रहा है। Now I would like to explain one thing very clearly कि यहाँ पर जो ऑक्सीजन एंटर करके एल्वियोलाई तक आ गई है, तो एल्वियोलाई के अंदर, एल्वियोलाई कहाँ पर प्रेजेंट है, लंग्स के अंदर। तो lungs is surrounded by the large number of blood capillaries, मतलब कि इस बलून जैसे शेप के अराउंड बहुत सारी ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है बच्चा? बहुत सारी ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है। क्लियर? और ब्लड वेसल्स है तो ब्लड वेसल्स में क्या प्रेजेंट होता है बेटा?
ब्लड वेसल्स के अंदर प्रेजेंट होता है ब्लड। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पर क्या प्रेजेंट है। यहाँ पर प्रेजेंट है ब्लड। तो ब्लड वेसल्स के अंदर क्या है? ब्लड वेसल्स के अंदर यहाँ पर भरा पड़ा हुआ है बहुत सारा ब्लड। और ब्लड के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? तो आप कहोगे कि ब्लड के अंदर तो आरबीसी होती है, यस और नो? तो यहाँ पर ब्लड के अंदर क्या प्रेजेंट है बेटा? ब्लड के अंदर आरबीसी प्रेजेंट है। और आरबीसी का मतलब क्या होता है? आरबीसी का मतलब होता है रेड ब्लड कार्पसल्स, या हम बोल देते हैं रेड ब्लड सेल्स। तो ये आरबीसी यहाँ पर प्रेजेंट है। You can see here the RBC is present here. तो क्या होगा, ये ऑक्सीजन ट्रांसफर होगी इधर की तरफ, किधर से किधर की तरफ? एल्वियोलाई से ऑक्सीजन की तरफ ट्रांसफर होगा। फटाफट से एक्सप्लेन करेंगे, इस, अ, फटाफट से मुझे क्लियर करेंगे। क्या आपको सभी चीजें समझ में आ रही है बच्चा? Be connected and tell me फटाफट, सब चीजें क्लियर हैं? तो आप फटाफट से ज्वाइन होते जा रहे हैं। देखो बच्चा, सबको समझ में आ रहा है, बहुत सारे बच्चे ज्वाइन भी हो गए हैं हमारे साथ में। तो क्या देखते जा रहे हैं आप लोग कि ब्लड से ब्लड के अंदर ऑक्सीजन ट्रांसफर होगी। तो कैसे ट्रांसफर हुई ऑक्सीजन? यहां पर आप देखोगे कि जब मैंने एयर को इनहेल किया, एयर मेरी एल्वियोलाई के अंदर एंटर करी, एल्वियोलाई के अंदर यहां पर ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन की क्वांटिटी, ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन किधर की तरफ ज्यादा है? इस स्ट्रक्चर में। तो यहां पर क्या होगा, गैसेस का डिफ्यूजन होगा। क्या होगा बेटा, यहाँ पर गैसेस का डिफ्यूजन आपको देखने को मिलेगा। तो what is the meaning of diffusion here? The meaning of diffusion is, यहाँ पर तो कॉन्सेंट्रेशन ऑक्सीजन की ज्यादा है और ब्लड के अंदर कॉन्सेंट्रेशन ऑक्सीजन की क्या है, कम है। तो यहाँ पर तो है कम ऑक्सीजन, यहाँ पर है ज्यादा ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन किधर से किधर की तरफ ट्रांसफर करेगी, ज्यादा से कम की तरफ ट्रांसफर करेगी। तो movement of gaseous molecule high quantity to low quantity, movement of gaseous molecules high concentration से लो कॉन्सेंट्रेशन। तो इस चीज को क्या कहा जाता है बेटा, इस चीज को यहाँ पर कहा जाता है डिफ्यूजन। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा डिफ्यूजन का मतलब क्या है बेटा। Okay, done with this fact. समझ में आ रही है सारी की सारी चीजें? तो मुझे मेरी आवाज बहुत क्लियर है, मैं सभी को सुनाई दे रही हूँ। आई होप आप सभी को भी सुनाई दे रही हूँ। ठीक है, तो फटाफट से मेरी बातों का जवाब देते जाना, कोई दिक्कत नहीं है। गैसेस का ट्रांसफर किधर से किधर की तरफ हो गया? यहाँ एल्वियोलाई से, alveoli, this structure is the alveoli, alveoli से किधर की तरफ हो गया, ब्लड के वेसल्स में। तो यहाँ पर ये जो ब्लड वेसल्स है, यहाँ पर ब्लड में क्या है, आरबीसी प्रेजेंट है बेटा। आरबीसी के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है। तो आरबीसी के अंदर एक पिगमेंट है, पिगमेंट है, उसका नाम क्या है, हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन क्या करता है, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को बाइंड कर लेता है। बाइंड मतलब चिपका लेता है अपने से। तो ऑक्सीजन के स-, ऑक्सीजन जो है हीमोग्लोबिन के साथ में बाइंड हो गया, यानी कि आपके लंग्स से ऑक्सीजन किसके पास में चली गई है? ब्लड के पास में। अब ब्लड इस ऑक्सीजन को लेने के बाद में क्या करेगा? फटाफट से एक डायग्राम देखेंगे, आप देखेंगे कि ब्लड जो है यहाँ पर आप देखेंगे ब्लड ने क्या किया, ऑक्सीजन को पिक कर लिया और ये ऑक्सीजन को ब्लड लेके जाता है किसके पास में? हमारे हार्ट के पास में। तो heart is the pumping organ. कैसा ऑर्गन है हार्ट हमारा? पंपिंग ऑर्गन है यहाँ पर। तो ध्यान से देखेंगे, heart is here the pumping organ, pump कर रहा है यहाँ पर हमारा। तो यहाँ पर इसने क्या किया, सपोज करो ऐसे छोटे से डायग्राम के साथ में इस चीज को मैं क्लियरली आपको बताना चाहती हूँ। सपोज करो ये ऑक्सीजन हमारी गई, ऑक्सीजन हमारे लंग्स के पास में आ गई है। लंग्स के पास में ऑक्सीजन आने के बाद में लंग्स ने इस ऑक्सीजन को किसको दे दिया है? ब्लड को दे दिया है। तो ब्लड ने इस ऑक्सीजन को किधर ट्रांसफर कर दिया? हमारे दिल को दे दिया। तो दिल क्या करेगा, हार्ट क्या करेगा इस ऑक्सीजन को लेने के बाद में? हार्ट जो है हमारा इस ऑक्सीजन को लेने के बाद में इस ऑक्सीजन को पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, यानी कि पूरी की पूरी बॉडी को यहाँ पर क्या डिस्ट्रीब्यूट हो रही है? ऑक्सीजन डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। तो सी द सिचुएशन, कैसे हमको स्टोरी समझनी है। सबसे पहले तो एटमॉस्फेयर से लंग्स किसके पास, एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन किसके पास में गई? नोज के पास में। नोज से ऑक्सीजन किसके पास में आई? लंग्स के पास में। लंग्स से ऑक्सीजन किसके पास में आई? ब्लड के पास में। ब्लड से ऑक्सीजन किसके पास में आई? हार्ट के पास में। हार्ट के पास से, दिल के पास से ऑक्सीजन कहां पर ट्रांसफर हुई है? दिल से ये ऑक्सीजन ट्रांसफर हुई है पूरी बॉडी को। अब बॉडी को ऑक्सीजन कैसे ट्रांसफर होती है, इस चीज को हमने यहाँ पर डिटेल में समझना है। बताओ समझ में आ गई क्या सारी की सारी चीजें? क्लियर है कॉन्सेप्ट आपको? ठीक है बेटा। तो बेटा this is here not the new page, it is just a conceptual class जो कि हमको यहाँ पर ये डिस्कस करने वाली है कि ऑक्सीजन कैसे पहुंचती है। तो this is not here the concept, this is not here the new page बेटा। हम सिर्फ एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं कि हमारी जो बॉडी है उसको ऑक्सीजन कैसे ट्रांसफर हो रही है, बॉडी को ऑक्सीजन कैसे मिल रही है। यहाँ पे समझ में आ गई कि इतनी चीज आपको? तो कैसे ट्रांसफर हुई, आप नॉर्मल कुछ नहीं लॉजिक लगाना है, सिर्फ इतना सा समझना है। एयर इनहेल करो, इनहेल करने के बाद में कहां पर आ जाएगी? लंग्स के अंदर। तो लंग्स का लास्ट ऑर्गन क्या होता है? एल्वियोलाई होता है। तो एल्वियोलाई के अंदर ऑक्सीजन आ गई, एल्वियोलाई ने इस ऑक्सीजन को किधर ट्रांसफर कर दिया? ब्लड को। कौन सी प्रोसेस के थ्रू ट्रांसफर किया? डिफ्यूजन की प्रोसेस के थ्रू ट्रांसफर किया। ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन यहां पर ज्यादा है, यहां पर कम है, तो गैसेस किधर से किधर की तरफ मूव करती है? हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करती है। बताओ समझ में आ गया क्या?
यस yes, अब जिस ब्लड में ऑक्सीजन ज्यादा होती है तो वो ब्लड कैसा ब्लड होता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो ज्यादा कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करना है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहां पर आ गया है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड हमारे ब्लड वेसल्स में आ गया। अब यही ब्लड कहां पर जाता है? यही ब्लड जाता है हमारे दिल के पास में। तो मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड मूव कर रहा है। ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहां पर मूव किया? हार्ट के पास में। अब हार्ट क्या करेगा? इस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को प्रेशर देगा, पंप करेगा, जिससे ये ब्लड क्या करेगा? पूरी बॉडी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो हार्ट देखो यहां पर कैसा ऑर्गन है बेटा, हमारा दिल जो है हमारा पंपिंग ऑर्गन है। यहाँ पे कैसा ऑर्गन है? Pumping organ. तो इसने क्या किया है? पंप किया ऑक्सीजनेटेड ब्लड को और पूरी बॉडी में ब्लड हमारा डिस्ट्रीब्यूट हो गया। बताओ समझ में आई क्या अभी चीजें? तो वीन्स तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करता है और आर्टरीज जो होती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है। अब बॉडी, जैसे कि बॉडी में क्या होता है बेटा, बॉडी में देखेंगे आप लोग एक्सचेंज ऑफ ब्लड कैसे होगा। तो देखो ये आपका ब्लड वेसल्स है, ये पूरी की पूरी आपकी क्या है? ब्लड वेसल्स है। इसके अंदर कैसा ब्लड है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ऑक्सीजनेटेड ब्लड का मतलब क्या है? जिसके अंदर ऑक्सीजन प्रेजेंट हो। अब ये आपकी सेल्स है, मतलब कि आपकी टिश्यू। अब यहां पर तो क्या है, ये टिश्यूज हैं। अब इस टिश्यू के अंदर क्या है बेटा, ऑक्सीजन कम है। अब बेटा आप कहोगे कि यहाँ पर ऑक्सीजन क्यों कम है टिश्यू के अंदर, मतलब मेरी इस सेल के अंदर, इस सेल के अंदर, इस सेल के अंदर सभी सेल को ऑक्सीजन को ट्रांसफर करना है। तो क्यों ट्रांसफर करना है? क्योंकि मेरी इन हर एक सेल के अंदर ऑक्सीजन कम है। क्यों कम है? क्योंकि ये सेल क्या करती है, ऑक्सीजन को यूज कर लेती है, ऑक्सीजन को यूज कर लेती है अलग अलग एनर्जी के फॉर्म के लिए, एनर्जी बनाने के लिए। तो अब मेरी ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी कहां पर है? सेल के अंदर। और यहां पर किसकी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है? ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है। तो ऑक्सीजन किधर से किधर की तरफ ट्रांसफर होगी? हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ। तो इधर फिर से क्या होगा बेटा, फिर से इधर की तरफ ऑक्सीजन का यहां पर क्या हो जाएगा, ट्रांसफर हो जाएगा। ठीक है, यहां पर देखो ऑक्सीजन किधर की तरफ आ गई है, सेल के अंदर आ गई है। तो सेल के अंदर आने के बाद में ऑक्सीजन क्या करती है, यहां पर ये ऑक्सीजन का ग्लूकोज के साथ में मिलके, ग्लूकोज के साथ में मिलके क्या करती है, ग्लूकोज को ब्रेक कर देती है, जिसकी वजह से क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड और एटीपी बनते हैं। तो CO2 बना, तो यहां पर किसकी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है बेटा, CO2 की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि CO2 की कॉन्सेंट्रेशन जो है ज्यादा है, कहां पर ज्यादा है CO2 की कॉन्सेंट्रेशन, सेल में। यहां पर CO2 की कॉन्सेंट्रेशन है कम, तो CO2 तो चली जाएगी ब्लड वेसल्स के पास में। फटाफट से देखेंगे, CO2 तो चली गई है ब्लड वेसल्स के पास में और ऑक्सीजन आ गई है सेल के अंदर। तो ये क्या है, this is the exchange of blood.
तो क्या कॉन्सेप्ट आपको बिल्डअप करना है? कुछ बहुत छोटी सी चीज समझनी है, ज्यादा बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना है। एक लॉजिक इस तरीके से समझेंगे। क्या हुआ, चलो फटाफट से बताती हुई जाती हूँ। क्या चीज है? Oxygen after reaching in lungs, lungs में पहुंच गई, ये लंग्स के अंदर एल्वियोलाई है, दिख रही है सभी को एल्वियोलाई? एल्वियोलाई को किसने कवर करके रखा हुआ है? ब्लड वेसल्स ने। दिख रहे, दिख गया सभी को? तो ब्लड वेसल्स के अंदर ऑक्सीजन का ट्रांसफर हो गया। तो यहाँ पर एल्वियोलाई और ब्लड के अंदर एक्सचेंज हुआ। अब ब्लड जो है उसके पास में क्या है? ऑक्सीजन। ये ब्लड ऑक्सीजन को लेकर जाता है किसके पास में? दिल के पास में। दिख रहा है सभी को? तो ब्लड अब किसके पास में पहुंच गया है? हार्ट के पास में। कैसा ब्लड है? Oxygenated blood. अब हार्ट से ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड किसको ट्रांसफर हो जाएगा? पूरी की पूरी बॉडी को यहां पर ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है ट्रांसफर हो जाएगा। तो ट्रांसफर होने का, ट्रांसफर होने की प्रोसेस कौन सी है? डिफ्यूजन। क्यों है बेटा डिफ्यूजन की प्रोसेस? तो देखो यहां पर आपने जब ऑक्सीजन को इनहेल किया तो ऑक्सीजन लंग्स के अंदर आई। ये सपोज करो ये ऑर्गन लंग्स है, तो लंग्स के अंदर क्या है? लंग्स के अंदर ब्लड वेसल्स है। तो ये ब्लड वेसल्स जो होती हैं लंग्स से ऑक्सीजन को लेती है और ऑक्सीजन को कहां पर ट्रांसफर कर देती है? हर एक सेल को। तो यहां पर सेल्स के अंदर क्या चली गई? ऑक्सीजन चली गई। ठीक है, बदले में सेल्स क्या देती है? CO2 दे देती है। तो CO2 कहां पर आ गई? यही CO2 वापस कहां पर जाती है? लंग्स, और लंग्स से ये CO2 कहां पर चली जाती है? बॉडी से बाहर की तरफ चली जाती है डिफ्यूजन की प्रोसेस के थ्रू। तो इतना सिंपल सा प्रोसेस है यहाँ पर। तो हार्ट जो है हमारा कहां पर सिचुएटेड है, ये क्वेश्चन जो है वो भी सुन लीजिए। जो हमारा दिल होता है बेटा, हमारे लंग्स के मिडिल में प्रेजेंट होता है, थोड़ा सा लेफ्ट लंग्स की तरफ टिल्टेड होता है। तो ये जो हमारी रीजन है ना, इतना इतना रीजन हमारे गले से लेके हमारा ये वाला लंग्स तक का पोर्शन, इस पोर्शन को बोलते हैं थोरेसिक कैविटी। तो heart is situated in the thoracic cavity, lungs के मिडिल में थोड़ा सा लेफ्ट साइड में टिल्टेड, टिल्टेड मतलब झुका हुआ। आई होप समझ में आया होगा आपको, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गई क्या बेटा सभी के? Okay, very good. तो मुझे लगता है आपको अभी समझ में आया होगा कि हमारी बॉडी में ऑक्सीजन कैसे पहुंचती है। ऑक्सीजन इनहेल करो, लंग्स के अंदर लेके जाओ, लंग्स से एल्वियोलाई में, एल्वियोलाई से किसके पास में गई? ब्लड वेसल्स के पास में। ब्लड ने उस ऑक्सीजन को दिल को दिया, दिल ने उस ऑक्सीजन को पूरी बॉडी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट किया। तो इस वजह से आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरीके से पूरी बॉडी को ऑक्सीजन मिलती है और हर एक सेल क्या करती है? ऑक्सीजन लेती है। क्यों लेती है हर एक सेल ऑक्सीजन? क्योंकि हर एक सेल को किसकी नीड है बेटा? एनर्जी की नीड है। तो ऑक्सीजन सेल के अंदर जाके क्या करती है?
ग्लूकोज का ब्रेकडाउन करती है और क्या रिलीज करती है? Energy. Because every cell is required energy to perform the function. हर एक सेल को यहाँ पर किसकी रिक्वायरमेंट होती है? एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। यानी कि मैं बोल रही हूं तो बोलने के लिए मेरी टंग कंटिन्यू मूवमेंट कर रही है, है ना? सबकी जुबान भी चलती है तो जुबान को चलाने के लिए भी एनर्जी की नीड होती है ना। तो यहाँ पर आप ध्यान से सुनेंगे तो मेरी टंग की सेल्स को भी एनर्जी चाहिए, तो मेरी टंग की सेल को भी यहाँ पर ऑक्सीजन मिल रही है ताकि ऑक्सीजन क्या करे, मेरी जो टंग की सेल है उसकी ग्लूकोज को तोड़े और एनर्जी दे ताकि ये चलती रहे। ठीक है, हमारे बॉडी में CO2 का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है क्या एटमॉस्फेयर से? बिल्कुल सही कहा आपने, हमारी बॉडी के अंदर CO2 का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है, इसीलिए हम CO2 को क्या करते हैं, बाहर निकाल पाते हैं, क्योंकि बाहर CO2 की कंसंट्रेशन कम होगी और बॉडी में ज्यादा होगी, तभी तो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ CO2 निकलेगी। समझ में आ गई क्या बात बेटा? Okay, very good, I hope आपको समझ में आया होगा। डाउट क्लियर हो रहे हैं? ओके, समझ में आ रही है क्या चीजें सभी को? चल, जल्दी जल्दी से बता दीजिए कि ऑक्सीजन कैसे ट्रांसफर हो रही है। यस, ऑक्सीजन की कम होती है बेटा। ऑक्सीजन की क्यों कम होती है? ऑक्सीजन की कम इसलिए होती है क्योंकि ऑक्सीजन बाहर तो है ज्यादा और अंदर कम है। क्यों कम है? क्योंकि अंदर तो हम यूटिलाइज कर लेते हैं ग्लूकोज को तोड़ने में। जब हम ऑक्सीजन को यूज कर लेंगे तो जो चीज यूज होती है वो तो कम होती जाती है। समझ रहे हैं ना बात? जो चीज यूज होती जाती है वो तो कम होती जाती है, जो कम होती जा रही है वो कैसे हमको चाहिए होगी? मतलब वो तो हमको चाहिए होगी, मतलब बाहर से फिर हम उसको लेंगे तो डिफ्यूजन के थ्रू बाहर से अंदर की तरफ आएगी। ठीक है, तो हमारी सेल तक भी ऑक्सीजन कैसे पहुंचती? क्योंकि सेल के अंदर ऑक्सीजन कम है और ब्लड में ज्यादा है, तो ब्लड क्या करता है, सेल को दे देता है, ले भाई तू ले, तू यूटिलाइज कर इसको। Done with it? Okay, समझ में आया बेटा सबको? फंक्शन ऑफ एल्वियोलाई क्या होता है बेटा? देखो, फंक्शन ऑफ एल्वियोलाई है, एल्वियोलाई इस ऑक्सीजन को लेता है और इतना लार्जर सरफेस देती, देता है ताकि हर एक जगह से ऑक्सीजन निकल के कहां पर पहुंच सके, ब्लड वेसल्स तक पहुंच सके। तो alveoli helps in exchange of gases. Alveoli क्या करता है, गैसेस के एक्सचेंज में हेल्प करता है, लार्जर सरफेस एरिया प्रोवाइड करता है ताकि गैसियस एक्सचेंज यहां पर हो सके। समझ में आया सबको? बताओ, क्लियर है क्या फंडा सबको बेटा? Okay, done with this fact, yes और नो? तो अभी आपको समझ में आ गया कि यहाँ पर ऑक्सीजन हमारी बॉडी तक कैसे पहुंचती है, क्लियर? चलो आई होप इतनी सारी चीजें आपको समझ में आ गई होगी। तो आज की क्लास बेटा हम यहीं पर खत्म करते हैं। एक छोटा सा टॉपिक मैंने आपको समझाने की कोशिश करी कि हमारी बॉडी को ऑक्सीजन कैसे मिलती है। तो आई होप आपको ये क्लियरली समझ में आ गया होगा। कल सुबह 10 बजे मिलेंगे अब हम लोग, ठीक है, हमारे हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन टॉपिक के साथ में। तो आज की क्लास यहीं पर खत्म करते हैं। लास्ट डाउट देख लेती हूँ मैं बच्चा। यस, ऑक्सीजन से रिएक्ट करके ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है जिसकी वजह से एनर्जी रिलीज होती है। That is great. Oh, blood circulation, ये सारी चीजें हम लोग बड़े टॉपिक में जब हम बड़ी क्लास लेंगे तब डिस्कस करेंगे, ठीक है बेटा। तो आपके डाउट जरूर लूंगी मैं हमारी बड़ी क्लासेस में। आज की क्लास खत्म करें तो okay, bye bye, take care, have a nice day.